बेस्ट फिलम फियर अवार्ड जो कोरियोग्राफर को मिलना चाहिए था वो फिलमों की जब शुरुआत हुई थी बेस्ट फिलम फियर अवार्ड की तब मिल जाना चाहिए था लेकिन ये इतने 34 साल के बाद शुरू किया गया था 1989 में इसकी शुरुआत हुई थी और आज बताते हैं कि आपको कि सबसे पहले बेस्ट कोरियोग्राफी का जो अवार्ड है वो किसको बिला था तो आईए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं दोस्तों यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो किर्पे हुई थी तो बहुत ही कम उसमें कैटागरीज थी फिल्म फियर अवार्ड में धिरे-धिरे नए-ने कैटागरीज शामिल होते गए लेकिन सबसे एहम जो कैटागरी होती है वो मिस होती गए क्योंकि डांस के बगायर निरत्य के बगायर फिल्में अधूरी थी इतने शांद गीत फिल्मों में परस्थुत किये जाते थे लेकिन कोई नहीं आगे बढ़ा इसको कि बेस्ट कोरियोग्राफर यानि के बेस्ट डांस मास्टर का अवार्ड भी शुरू किया जाए दोस्तों कोरियोग्राफर जो शब्द है ये 85 के आसपास शुरू हुआ था दोस्तों 85-86 के लेकिन उससे पहले डांस मास्टर कहा जाता था बहुत ही बढ़िया जो फिल्म इंडस्ट्री के डांस मास्टर होता थे जिननोंने क्लासी का खुब बहतरीन सीखा हुआ होता था उनका ही काम होता था कि फिल्मों में जो डांस के सीक्वेंस होते हैं डांस आइटम्स होती है उनीकी जुवेबारी दोस्तो हुआ करती थी लेकिन धीरे धीरे इसका नाम कोरियोग्राफर बन गया दोस्तो तो जो शुरुआत हुई सबसे पहले जो बेस्ट कोरियोग्राफर का आवार्ड दिया गया था वो फिल्म थी तेजाब दोस्तो 1989 में सबसे पहले जो फिल्म तेजाव थी एक दो तीन गाना आपने जरूर सुनागा लक्षमी कांत प्यारे नाल साब का है वो संगीत था तो उनका आखरी टाइम्स के जो हिट गानों में वो गीत दोस्तों तेजाव था सरोज खान अपने जमाने की सूपर डूपर कोरियोग्राफर डांसर उन्होंने इस जीद को कोरियोग्राफर दोस्तों किया गया था कहने का मतलब है कि वेस्ट जो कोरियोग्राफर का पहला अवार्ड था वो सरोज खान को मिला था उसके बाद लगाता सन 1990 में चालवाज फिलम आई थी दोस्तों उसके लिए भी उनको बेस्ट कोरियोग्राफर का अवार्ड मिला था फिर 1991 में सैलाब फिलम आई थी उसके लिए भी उनको बेस्ट कोरियोग्राफर का अवार्ड मिला था इसमें बेस्ट कोडियोग्राफी का सरोज खान को दिया गया था वीडियो यदि अच्छा लगए तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जादा से जादा शेयर करना मत भूलिए दोस्तों धन्यवाद